अगर तुम भी हर किसी को गूड मॉर्निंग कहते हो तो आज से ये बोलना बंद कर दो क्यों किया हुई क्यूंकि इस वीडियो में मैं तुमें तुमें दस ऐसे नए तरीके बताऊंगा जिससे तुम अलग तरीके से गूड मॉर्निंग कह सकोगे और ये तो कुछ भी नहीं है जब तुम गूड नाइट के दस नए तरीके जानोगे और हाँ इस वीडियो के एंड में मैं तुमें ये भी बताऊंगा के मैंने इंगलिश केसे सीखा तो आज की वीडियो काफी नोलिजबल होने वाली है अगर तुम इस वीडियो का एक भी पार्ट गल्टी से भी मिस कर देते हो तो तुमारे लिए इंगलिश सीखना काफी मुश्किल हो जाएगा इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना सो लेट्स बिगिन सबसे पहले ये जानते है के गुड मॉर्निंग का मीनिंग क्या होता है उर्दु में इसका मतलब होता है सलाम यनी सुबा का सलाम और हिंदी में यनी इंडियन जुबान में इसका मतलब होता है नमस्ते अगर आपको कोई good morning बोले तो आपको good morning के जवाब में good morning नहीं कहना है आपको इसके जवाब में कहना है have a great day और इसका मतलब होता है कि आपका दिन अच्छा गुजरे और हमारा दूसरा नया phrase है rise and shine ये आपको good morning के जवाब में कहना है जब आपको कोई good morning बोले या good morning wish करे तो आपको पिर जवाब में good morning नहीं कहना आपको बोलना है rise and shine और हमारा तीसरा phrase है wishing you a good day जब आप ये किसी को बोलोगे तो उसको बहुत अच्छा लगेगा और इसका मतलब होता है के मैं आपको एक अच्छे दिन की दुआ देता हूँ हमारा fourth number फर जो phrase है वो काफी interesting और simple phrase है वो काफी use होता है और वो है morning sunshine morning sunshine ये sentence अमूमन सुबा के वक्त प्यार या खुशी के इजहार के लिए use होता है और इसका उर्दु में मतलब होता है सुबा की रोशनी हमारा next phrase है happy morning ये phrase बहुत ज्यादा use होता है और ये एक नया तरीका है किसी को 2024 में good morning wish करने का तो अगर आपको भी कोई good morning बोले तो आपको जवाब में कहना है happy morning और इस phrase का उर्दु में मतलब होता है कि आपका दिन खुशगवार गुशरे यानि आपका दिन खुशी से बरा हुआ हो हमारा six number फर phrase है good day ये चोटा सा phrase आप good morning के बदले में कह सकते है और seven number फर जो phrase है वो काफी interesting है और वो है fresh start today ये एक advanced level का phrase है जब ये phrase आप किसी को बोलोगे तो वो काफी आपसे impressed हो सकता है तो इसलिए आप good morning की जगा ये phrase बोले और हमारा next phrase है morning blessing morning blessing और हमारा nine number फर phrase है shine today shine today good morning की जगा आप ये चोटा सा phrase भी बोल सकते है जिसे आप advanced level के लगोगे तो इसलिए आप good morning की जगा shine today बोले और हमारा final और आहिरी phrase है good morning का वो है morning joy morning joy और इसका मतलब होता है कि morning को enjoy करे यानि morning का मजा ले इसके इलावा अगर आपको good night बोलने के नए तरीके नहीं आते तो फिर शाम को तुम वो boring good night बोलोगे जिससे तुम भी boring लगोगे तो चलो मैं आपको good night कहने के कुछ नए तरीके सिखाता हूँ तो हमारा पहला phrase है sleep tight तो ये एक नए तरीका है good night कहने का अगर आपको कोई good night बोले तो आपको reply में good night नहीं कहना आपको बोलना है sleep tight और हमारा अगला जुमला है sweet dreams ये जुमला आप good night की जगा बोल सकते हैं हमारा next phrase है sleep well और इस phrase का मतलब होता है के अच्छी तरह नींद लो यानि अच्छी तरह नींद हासल करो अच्छी तरह सो और अगला जो तरीका है good night कहने का वो काफी interesting है और वो है have a peaceful night और इस phrase का मतलब होता है के आपकी रात पुर अमन हो और हमारा last phrase है wishing you a restful night और इस phrase का मतलब होता है के मैं इलतिजा करता हूँ के आपकी रात सकून से गुजरे ओके वीडियो के start में मैंने आपसे बोला था के मैंने English कैसे सीखा तो इस वीडियो में मैंने अपने तीन साल का experience पांच tips में शेयर किया है तो वो जानने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें जिससे तुम भी बहुत आसानी से English सीख सकोगे